खबरों में बात करते हैं हम अमेठी की जहां अमेठी पुलिस ने घर वालों की प्रताटना से प्रशान होकर घर से भागे 14 वर्षी चातर को सकूशल ब्रामत कर लिया है पुलिस ने चातर को राइब रेली जन्पत के सूपर मार्केट से ब्रामत किया है अमेटी स्पी डोक्टर ख्याती गर्गनी पूलिस कारियाले सभागार में घटना का खुलासा करते हुए बच्चे की बरामदगी की जानकारी दी बताते चले कि पूरा मामला फुर्सत गंजधाना शेतर के भैदिया महमूद पूर का है जहां पर 13 सितंबर को इसी गांग का रहने वाला चातर अमन पाल अपने बड़े भाई बेहन वा अपने घर वालों के छोटी छोटी गलतियों से मारफिट और डाट पटकार को लेकर स्कूल जाने के बजाए घर से भाग निकला चातर के लापता होने की सूचना परिजनों ने 14 सितंबर को ठाने में दर्ज करवाई परिजनों की शिकायत के बाद सक्रिये हुई पूलिस ने बुद्वार सुभ है राइबरेली जनपत के सुपर मार्केट से चातर को बरामत कर उनके परिजनों को सकुशल सौंपतिया है और आज इसमें पुर्सभगंज पुलिस के प्रयास अथा प्रयास और एफ़र्स और डेडिकेशन के दौरा आज लड़का सुकुशल बरामद हुआ है और लड़के से बातचीत की गई तो बातचीत के दौरान उसमें यही बताए कि परिजनों ने उसको मारा होगा पीटा हो यही बताए के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख शेयर और सब्सक्राइब करें है थैन्ने वाद्यू